तो क्या हाल चाल है मेरे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट दोस्तों लोग, आप सभी लोग कमेंट करके हमसे पूछ रहे थे कि भैया ये बता दीजिए Sainik school class six class ninth का यानी जो 9 जनवरी को पेपर हुआ है इसका रिजल्ट अप्रोक्स कब तक आ सकता है। कुछ हमको हिंट दे दीजिए कि हम उसके हिसाब से प्रिपेयर हैं कि हाँ इस इतना दिन बाद मेरा रिजल्ट आएगा या ये ये चीज़ें होती है, रिजल्ट किस टाइप से आता है, किस तरह से आता है, इसमें सभी कुछ आपको बता देने वाला हूँ। बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम प्रवीण सिंह है और आप देख रहे हो ना प्यारा चंद Praveen exam you. चलिए बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम जो हुआ है 9 जनवरी को उसका रिजल्ट किस हिसाब से आता है। पहले नंबर जो पहला रिजल्ट आएगा यानी उसको क्वालिफाइड लिस्ट कहते हैं, मतलब कि एक मिनिमम नंबर होना चाहिए 300 में 400 में, कि उतना नंबर अगर आप लाए हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर उससे कम है या ज़्यादा है तो हो ही जाएगा, उससे कम है तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। ठीक है, फर्स्ट जो रिजल्ट आता है वो क्वालिफाइड लिस्ट रहता है। पिछले बार जो रिजल्ट आया था वो क्वालिफाइड लिस्ट था। क्वालिफाइड लिस्ट का मतलब यही है कि मान लीजिए कि एक क्राइटेरिया होता है 300 नंबर का है या क्लास सिक्स का 300 नंबर का, Class 9 का 400 नंबर का। अगर क्लास सिक्स में आप पढ़ते हैं, क्लास सिक्स में पढ़ते हैं तो हो सके तो आपका 150 यानी 150 नंबर का रहे कि उससे ऊपर अगर आपका नंबर है तो आपका सिलेक्शन मतलब क्वालिफाइड लिस्ट में नाम आ जाएगा। और वैसे ही अगर Class 9th में है तो आपको कहेगा कि हाँ 200 नंबर रहेगा या एक सौ पंचानवे उनचानवे रहेगा तो आपका सिलेक्शन मतलब क्वालिफाइड लिस्ट में नाम आ सकता है। तो जब क्वालिफाइड लिस्ट में नाम आ जाता है तब उसके बाद से और भी हर स्कूल के हिसाब से देखा जाता है। ये देखिए हर जो क्वालिफाइड लिस्ट आता है हर एक स्कूल के लिए अलग-अलग होता है। ये नहीं कि पूरा ऑल ओवर इंडिया में देखा जाएगा कि इतना नंबर बच्चे पाए हैं तो इतना नंबर, नहीं, वो हर एक स्कूल पे डिपेंड करता है। हर स्कूल पे डिपेंड करता है वो कितना बच्चे उस स्कूल का फॉर्म भरे हैं, कितना बच्चे ने नहीं भरा है और कितना बच्चे ने अच्छा परफॉर्म किया है, कितना बच्चों ने लो किया है और पेपर हार्ड आया था या ईजी आया था, इस पर सभी चीज़ डिपेंड करता है। और साथ साथ आप सभी लोगों को एक ऑफर बता दे रहा हूँ कि अगर आप पढ़ रहे हैं क्लास सिक्स टू टेंथ में है या ट्वेल्थ तक है तो उन सभी लोगों के लिए पहले इसको देख लीजिए।
Unacademy लॉन्च करने वाला है the biggest test of the year for class seven to tenth IIT JEE NEET UG के स्टूडेंट के लिए दी Unacademy Prodigy. ये एक फ्री मॉक टेस्ट है जहां पे आपको मौका मिलेगा अनबिलीवेबल रिवॉर्ड जीतने का। ये एक घंटे का टेस्ट है, twenty third January, twenty nine January और सिक्स फरवरी एंड थर्टीन फरवरी को कंडक्ट होगा। इसमें हर एक पार्टिसिपेट को चांस मिलेगा एजुकेशन ऑफ लाइफ जीतने का। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, टॉप स्कोरर जीत सकते हैं up to hundred percent scholarship U N के ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए up to twenty lakhs. Education of life twenty third January and thirteen February को होने वाले टेस्ट पर ही वैलिड है। इसके अलावा आपको मैकबुक, आईफोन, आईपैड जैसे एक्साइटिंग रिवॉर्ड भी जीत सकते हैं। लर्नर्स इस मौके को हाथ से जाने मत देना, क्योंकि आप टेस्ट के बाद डिटेल स्कोर मिलेगा, वीडियो सोल्यूशन एनालिसिस भी। फिफ्टीन जनवरी से आप थर्टी मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट दे सकते हैं।
अपार्ट फ्रॉम दिस, एक ऐसा बैटल जहां पे आप लाइव थाउजेंड्स लर्नर के साथ कम्पीट कर सकते हो एंड साथ ही scholarship, medal and merit certificate भी जीत सकते हो। ये सभी चीज़ पॉसिबल है Unacademy के Combat में, जिसमें आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर के थ्रू फॉर्म्ड क्वेश्चन होंगे in both English and Hindi. Real time leader board generator होगा after every question. Personalise score and rating से आप अपनी परफॉर्मेंस एंड इक्विलेट कर सकते। डिटेल वीडियो सोल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का और सबसे इंपॉर्टेंट टॉप परफॉर्मेंस को मिलेगा merit certificate, medals and you can win scholarship worth 1 crore. So description में लिंक दिया हुआ है, मेरे कोड PSG10 यूज करके इनरोल फ्री। इतना ही नहीं, इस कोड को यूज करके कोई भी सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं 10% ऑफ पर। सो लर्नर्स Unacademy के साथ लेट्स क्रैक इट।
आपने सभी चीज़ देख लिया और इसका डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहाँ से जा जा करके आप सभी कुछ कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं कि इसका जो कैसे इसके बाद वाला रिजल्ट आता है। तो हम बात करेंगे कि इसके बाद जो क्वालिफाइड लिस्ट के बाद से मेरिट लिस्ट आता है, जो कि आपको सैनिक जिस स्कूल का आपने फॉर्म भरा है उसी स्कूल के वेबसाइट पे अपलोडेड रहेगा। और जो ये क्वालिफाइड लिस्ट है वो एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड रहेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जब रिजल्ट आएगा तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही फर्स्ट ऑफ ऑल रिजल्ट आता है, पहली पहली रिजल्ट आता है, सबसे पहले आप सभी लोगों को मैं वीडियो बना करके बता दूंगा कि कैसे आपको क्वालिफाइड लिस्ट डाउनलोड करना है, क्या क्या चीज़ें होती है, सभी चीज़ें। सब्सक्राइब अभी कभी कर लीजिए। और बात कर लेते हैं कि और इसके बाद से पहली नंबर आपका क्वालिफाइड लिस्ट आएगा, दूसरा नंबर आपका मेरिट लिस्ट आएगा। उसके बाद से तब आपको हर स्कूल से लेटर आएगा कि हाँ आप इस दिन आइए अपना मेडिकल टेस्ट कराइए, या इस दिन आइए आप स्कूल पे ये ये डॉक्यूमेंट ले जाइए। वो सभी चीज़ होगा मेरिट लिस्ट आने के बाद से। देखिए क्वालिफाइड लिस्ट ना merit qualified list merit list में बहुत बड़ा अंतर होता है। ये मत समझिए कि मेरा क्वालिफाइड लिस्ट में नाम आ गया है तो मेरा मेरिट लिस्ट में भी नाम आ जाएगा, नहीं। अब वो स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना बच्चों का सिलेक्शन करना है, कितना बच्चों का कितना नंबर पे लेना है, S C S T general defence category, ये सभी चीज़ ध्यान रखते हुए तब जा कर के रिजल्ट बनाया जाएगा। तो इसके हिसाब से सभी रिजल्ट आता है। ये नहीं कि आपका अब ये चीज़ तो हो गया, लेकिन सभी चीज़ तो ये बता दी, लेकिन रिजल्ट कितने दिन में आता है। आपका पेपर कब हुआ है? 9 जनवरी को हुआ है, लेकिन जो पेपर होता है उसके 2 हफ्ते में, मैक्सिमम 2 हफ्ते में आपका रिजल्ट आ जाता है। तो अगर 2 हफ्ते से बीच में भी आ सकता है, 2 हफ्ते के बाद भी आ सकता है, तो ये टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन हाँ, 2 हफ्ते, मैक्सिमम 2 हफ्ता लगता है आपका रिजल्ट आने में। तो 2 हफ्ते तक वेट कीजिए। अगर 9 जनवरी पेपर हुआ है, आज मैं वीडियो अपलोड करूँ 15 जनवरी है, इसी तरह देख करके आप समझिए 20 जनवरी तक या 25 जनवरी, 26 27 जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद से फिर से अगला जो रिजल्ट आएगा क्वालिफाइड लिस्ट या मेरिट लिस्ट आएगा। क्वालिफाइड लिस्ट पहले आएगा, जो मेरिट लिस्ट आएगा वो एक हफ्ता या उससे कम ही दिनों में आ जाएगा। तो उसके हिसाब से अगला प्रोसीजर चलता रहेगा। तो आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा कि कैसे रिजल्ट आता है, क्या-क्या चीज़ें होता है। फिर से मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जाइए पढ़ लीजिए, माँ बाप का नाम रोशन कीजिए।